नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कुछ क्वालिटी ETFs के बारे में, जिसमें आप लोग तत्काल कुछ एंट्री बना के चल सकते हैं। ETFs की बात करें तो एक्सचेंज ट्रेडेड फंड होता है, जिसमें बहुत सारे शेयर्स आपको एक साथ मिल जाते हैं। आपको इंडिविजुअली शेयर बाई करने का ज़रूरत नहीं है। जैसे निफ्टी फिफ्टी का ETF है, niftybees ETF, इसमें 50 टॉप के स्टॉक्स में आपका investment हो जाता है, तो बहुत ही सेफ माना जाता है investment. तो ETF में ज़रूर से आपको investment करना है, करीब 20 से 30 परसेंट अपने पोर्टफोलियो का वेटेज सिर्फ ETF में आपको देना चाहिए। तो सबसे पहले अपने मेथड को डिस्कस करेंगे दोस्तों। एक 20 का मूविंग एवरेज यूज करते हैं जो कि आपको ब्लू लाइन शो कर रहा होगा। दूसरा हम लोग 200 डेज के मूविंग एवरेज को यूज करते हैं जो कि आपको पिंक लाइन शो कर रहा होगा। और तीसरा इंडिकेटर हम लोग पिवट पॉइंट या पिवट लाइन भी यूज करते हैं जो कि आपको सपोर्ट या रेजिस्टेंस बताता है। तीनों इंडिकेटर हम लोग जीरोधा के अपने चार्टिंग प्लेटफॉर्म पे लगाते हैं। तो हम लोग फर्स्ट एंट्री किसी भी स्टॉक या ETF में हम लोग हर वीडियो में बात करते हैं कि 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में प्राइस चले तो आप लोग फर्स्ट एंट्री बना सकते हैं। और यहाँ से और भी प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से अगर नीचे आते हुए दिखता है तो नीचे का पिवट देखेंगे, जिस पिवट पे अच्छा सपोर्ट दिखेगा वहाँ पे और भी क्वांटिटी एड ऑन करना चाहिए। तो यही मेथड को हम लोग फॉलो करते हैं। और प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ऊपर चला जाए तो कुछ प्रॉफिट भी बुक करना चाहिए। मान लीजिए 10 स्टॉक या ETF है तो 3-4 स्टॉक या ETF को प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए। और फिर 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में आता है तो फिर से अपना क्वांटिटी को बढ़ा लेना चाहिए। नीचे आता है तो और बेस्ट बात होता है। तो हम लोग देख रहे हैं निफ्टी फिफ्टी में लगातार गिरावट का दौर हम लोग को देखने को मिल रहा था। एफ I I का मार्केट में लगातार सेलिंग चलते हुए दिखा। 18,000 और 18,400 तक मार्केट टॉप बनाता है, उसके बाद लगातार हम लोग को सेलिंग देखने को मिलता है। 15,800 पे पहला सपोर्ट हम लोग को दिखा था, यहाँ पे दो बार सपोर्ट लेते हुए मार्केट दिखा इस सेम लोकेशन से। उसके बाद और भी नीचे आते हुए दिखा, करीब 15,000 तक मार्केट आया था निफ्टी फिफ्टी में। तो इस लेवल पे हम लोग बात किए थे कि niftybees ETF जो कि निफ्टी फिफ्टी इंडेक्सेस पे बेस्ड है, उसमें आप लोग कुछ बाई करके चल सकते हैं। तो फिलहाल की बात करें तो 20 के मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोजिंग देते हुए दिखा, बढ़िया सा ग्रीन कैंडल हम लोग को 1% से ऊपर का निफ्टी फिफ्टी में देखने को मिला था। तो हम लोग बात किए थे कि जैसे ही 20 के मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोजिंग देता है, इस पिवट वाले रेजिस्टेंस पे भी अगर ब्रेक कर देता है ऊपर की तरफ, तो आप लोग बाई करके niftybees ETF में चल सकते हैं। तो आज बढ़िया लोकेशन था बाई करने के लिए और ऊपर के प्राइस पे फंसे हुए हैं। फ्रेश एंट्री भी लेना है तो यहाँ पे बढ़िया लोकेशन है। एक और भी बढ़िया सा ग्रीन कैंडल अगर 0.5% का भी निफ्टी फिफ्टी में आपको देखने को मिलता है तो आप लोग बाई करके चल सकते हैं। बहुत ही अच्छा लोकेशन है बाई करने का, अपने टॉप से अच्छा खासा डिस्काउंट पे मिल रहा है। और नेक्स्ट ETF की बात करेंगे दोस्तों, निफ्टी बैंक इंडाइसेस पे बेस्ट बैंक बीज ETF के बारे में, जिसमें हम लोग को तत्काल कुछ एंट्री बना के चलना चाहिए। इसमें भी हम लोग को साइडवेज मोमेंटम चलते हुए पिछले कुछ समय से दिख रहा था। प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से नीचे ही चल रहा था और इस दो लोकेशन पे पहले भी सपोर्ट था। तो हम लोग इस लोकेशन पे बाई करने के लिए बैंक निफ्टी को बोले थे कि बढ़िया लोकेशन है, बाई करके चल सकते हैं। आज बढ़िया सा ग्रीन कैंडल भी हम लोग को देखने को मिला। इंगल्फिंग पैटर्न 20 के मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोजिंग है, पिवट के ऊपर ही क्लोजिंग था। तो इस कैंडल में आपको जरूर से निफ्टी बैंक में कुछ क्वांटिटी बाई करके चलना चाहिए था।
बैंक बीज ETF में हम लोग बाई करके चल सकते थे। तो अभी तक बैंक बीज ETF को बाई नहीं किए हैं, ऊपर के प्राइस पे फंसे हुए हैं या फ्रेश एंट्री बनाना है तो एक बढ़िया सा ग्रीन कैंडल एक दो परसेंट का भी आपको बनते हुए दिखता है तो उस कैंडल में ज़रूर से दो बजे के बाद कुछ बाई करके चल सकते हैं। बैंक बीज ETF में कुछ खरीदारी करने का समय है, टॉप से अच्छा खासा गिरावट पे मिल रहा है। दस बारह बढ़िया quality bank, mainly private bank आपको मिल जाते हैं, तो इंडिविजुअली बैंक में आपको investment करने का ज़रूरत नहीं है। बस हम लोग को टेक्निकल एनालिसिस समझना है और investment करते रहना है। जैसा कि हम लोग देख रहे हैं प्राइस 200 डेज़ के मूविंग एवरेज से बहुत ऊपर चल रहा था, तो यहाँ पे हम लोग को कुछ पिवट का रेजिस्टेंस देखने को मिला। एफ I I का बड़ा सेलिंग के कारण लगातार बैंक निफ्टी में भी गिरावट होते हुए हम लोग को दिखता है। फिलहाल हम लोग देख रहे हैं प्राइस 200 डेज़ के मूविंग एवरेज से नीचे चल रहा है और नीचे यहाँ पे सपोर्ट भी है, तो बढ़िया लोकेशन है बाई करने का। फिर 200 डेज़ के मूविंग एवरेज के करीब तक भी जा सकता है और फिर वहाँ से रेजिस्टेंस लेके नीचे भी आ सकता है, लेकिन हम लोग को जहाँ लोकेशन पे मौका मिलेगा वहाँ पे बाई करके चलना चाहिए। और फिर 200 डेज़ के मूविंग एवरेज को अगर 20 का मूविंग एवरेज क्रॉस कर देता है ऊपर की तरफ तो बढ़िया अपमूव ऊपर की तरफ देखने को मिलेगा। तो और नेक्स्ट ETF की बात करेंगे जिसमें हम लोग को कुछ खरीदारी करके चलना चाहिए। निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी इंडाइसेस पे बेस्ड जूनियर बीज ETF की हम लोग बात कर रहे हैं। लगातार हम लोग को गिरावट निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी में भी देखने को मिल रहा था। निफ्टी फिफ्टी के बाद जो फिफ्टी लार्जेस्ट स्टॉक है बेस्ड ऑन मार्केट कैप, वो सब निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी के पार्ट है। जैसे डी मार्ट, नौकरी की अगर बात करें, ये सब स्टॉक आपको निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी में investment होता है। तो, तो फिलहाल की बात करें निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी में भी हम लोग देख रहे थे प्राइस 200 डेज की मूविंग एवरेज से बहुत ही नीचे चल रहा था और यहाँ पे पिवट का भी सपोर्ट था। तो हमने अपने पिछले वीडियोस में भी बात किए थे कि कुछ निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी में अगर खरीदारी करके चलना है तो बाई करके चल सकते हैं। बढ़िया सा हैमर कैंडल भी दिखा है और जैसे ही ट्वेंटी के मूविंग एवरेज के ऊपर आता है और भी अपना क्वांटिटी को इंक्रीज कर सकते हैं या फर्स्ट एंट्री बना सकते हैं। ऊपर के प्राइस में फंसे हुए हैं तो यहाँ पे भी एवरेजिंग कर सकते हैं। तो आज बढ़िया सा ग्रीन कैंडल हम लोग को देखने को मिला, इसी कैंडल में आप लोग को बाई करके चलना चाहिए था। अगर अभी तक निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी को बाई नहीं किए तो फिर से एक आध परसेंट का बढ़िया सा ग्रीन कैंडल आपको देखने को मिलता है। 0.5 परसेंट से लेकर के एक परसेंट तक का भी आपको कैंडल मिल जाए तो उस कैंडल में जरूर से निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी को कुछ एवरेजिंग कर लेना चाहिए, जूनियर बीस को कुछ बाई करके चलना चाहिए। और as compare to Nifty fifty, Nifty next fifty में ज़्यादा हम लोग को रिटर्न देखने को मिलता है क्योंकि ज़्यादा ग्रोथ वाले स्टॉक निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी के पार्ट हैं, तो इसमें भी हम लोग को investment करना चाहिए। फाइव टू टेन परसेंट अपने पोर्टफोलियो का वेटेज इस ETF में भी आप लोग दे करके चल सकते हैं। और नेक्स्ट ETF जिसमें हम लोग को तत्काल एंट्री का सोचना चाहिए, निफ्टी IT indices पे बेस्ड IT बीज ETF की हम लोग बात कर रहे हैं। पहले नेटफिट IT के नाम से जाना जाता था, अब इसका नेम चेंज होकर के IT बीज ETF हो चुका है। तो इस ETF में भी आप लोग investment कर सकते हैं। टॉप के IT stocks में आपका पैसा लग जाता है। तो इस ETF का यही खासियत है दोस्तों कि आपको इंडिविजुअली पैसा लगाने का जरूरत नहीं है। टॉप के IT stock जैसे टीसीएस, विप्रो, इन्फोसिस, माइंट्री वगैरह स्टॉक्स में तो आप लोग ETF के थ्रू भी investment कर सकते हैं। बहुत ही स्मॉल प्राइस पे आप लोग investment कर सकते हैं। मात्र thirty five to thirty six rupees का भी प्राइस चलता है, उतना ही में आप लोग बाई करके इसमें investment का सोच सकते हैं। हम लोग जानते हैं कितना डिजिटल इकोनॉमी के क्षेत्र में ग्रोथ है, तो इसलिए IT stock हम लोग को अच्छा करते हुए दिखेंगे। इंडिया का IT stock या IT sector बहुत ही बड़ा है, तो इसलिए इस सेक्टर में भी हमको ज़रूर से investment करके चलना चाहिए।
तो फिलहाल की बात करें निफ्टी आईटी की हम लोग चार्ट देख रहे हैं तो प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही नीचे चल रहा है और यहाँ पे पिवट का हम लोग को सपोर्ट दिख रहा है। बहुत ही लंबा कंसोलिडेशन है, 20 का मूविंग एवरेज नीचे की तरफ इंक्लाइंड है, तो दोनों तरफ का पॉसिबिलिटी है। तो यहाँ से नीचे की तरफ अगर ब्रेकआउट होता है दोस्तों तो बड़ा फॉल होते हुए फिर से दिखेगा निफ्टी आईटी में। और यहाँ से अगर 20 के मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोजिंग दे देता है और बढ़िया सा हम लोग को इंक्लाइंड हो जाता है 20 का मूविंग एवरेज ऊपर की तरफ, तो अच्छा हम लोग को ऊपर जाते हुए भी दिख सकता है। तो लंबा कंसोलिडेशन है, प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही नीचे चल रहा है और बड़ा गिरावट ऑलरेडी हो चुका है। और हम लोग देख रहे हैं IT stocks quarter on quarter basis पे अच्छा परफॉर्म अर्निंग में भी कर रहे हैं, तो आगे आने वाले समय में भी और हम लोग को ग्रोथ देखने को मिलेगा। तो एक बढ़िया सा ग्रीन कैंडल एक दो तीन परसेंट का देखने को मिलता है, तो आप लोग निफ्टी आईटी में जरूर से बाई करके चल सकते हैं। ट्वेंटी के मूविंग एवरेज और इस ब्लैक वाले पिवट लाइन के ऊपर क्लोजिंग देता है तो निफ्टी आईटी में जरूर से बाई करके चल सकते हैं। हम लोग इंडाइसेस का चार्ट देख रहे हैं, किसी इंडिविजुअल स्टॉक्स या ETF का हम लोग चार्ट नहीं देख रहे हैं, हम लोग इंडिविजुअली इंडाइसेस के चार्ट को एनालाइज कर रहे हैं क्योंकि इसमें कैंडलस्टिक पैटर्न अच्छा बनता है। तो निफ्टी आईटी में भी आप लोग बाई करके चले, दो से तीन परसेंट का अच्छा ग्रीन कैंडल मिले तो उसी कैंडल में आप लोग दो बजे के बाद जरूर से एंट्री बना सकते हैं। और अगेन अगला ETF की बात करेंगे जिसमें हम लोग को तत्काल खरीदारी करके चलना चाहिए। निफ्टी फार्मा इंडाइसेस पे बेस्ड फार्मा बीज ETF की बात कर रहे हैं। आईटी सेक्टर के बाद फार्मा इंडस्ट्री इंडिया का बहुत ही बड़ा है, बहुत ही major export pharma industry all over the world करता है। तो इसमें भी हम लोग को investment करना चाहिए। कुछ खास रिटर्न तो पास में निकाल करके दिया नहीं है, लगातार साइडवेज मोमेंटम और नीचे की तरफ प्राइस आते हुए दिख रहा है, तो अच्छा समय है बाई करने के लिए। प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से नीचे चल रहा है, इस पिवट पे सपोर्ट भी है और 20 की मूविंग एवरेज और पिवट लाइन के ऊपर क्लोजिंग दे चुका है। आज बढ़िया सा ग्रीन कैंडल भी बनते हुए दिखा था, तो इसी कैंडल में आपको फार्मा बीज ETF में कुछ एंट्री बना के चलना चाहिए था। अगर अभी तक बाई नहीं किए हैं तो एक आध परसेंट का बढ़िया सा ग्रीन कैंडल आपको देखने को मिले निफ्टी फार्मा इंडाइसेस में, तो फार्मा बीज ETF में बेझिझक आपको बाई करके चलना चाहिए। और इस ETF में बाई करने से आपको इंडिविजुअली फार्मा स्टॉक्स में investment करने का जरूरत नहीं है, आपको quality pharma stock already investment हो जाता है। जैसे डिवीज लैब में आपका investment हो जाएगा, सन फार्मा में हो जाएगा, कैडिला में हो जाएगा, ये सब क्वालिटी स्टॉक्स में आपका investment हो जाएगा। तो निफ्टी फार्मा इंडाइसेस में भी आपको कुछ पैसा लगा के चलना है, फार्मा बीज ETF को भी बाई करके चलना चाहिए। बढ़िया सा ग्रीन कैंडल देखने को मिलेगा अगला दिन, तो उस कैंडल में आप जरूर से एंट्री बना के चल सकते हैं। और निफ्टी फिफ्टी में सबसे ज़्यादा जो सेक्टर बूम पे चल रहा है दोस्तों वो है निफ्टी ऑटो। तो इसमें हम लोग को लगातार गिरावट देखने को मिल रहा था। कोविड के बाद भी कुछ खास रिटर्न निफ्टी ऑटो ने निकाल करके नहीं दिया था, लगातार साइडवेज मोमेंटम ही चल रहा था और प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही नीचे आ चुका था। तो इस लेवल पे भी हम लोग बाई करने के लिए बोले थे कि ऑटो बीज ETF में बेस्ट लोकेशन है बाई करने के लिए। 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही नीचे चल रहा है, हैमर कैंडल भी परफेक्टली दिखा था, बड़ा सा ग्रीन कैंडल भी दिखा था। तो इसी कैंडल में अगर बाई करते तो कितना ऊपर की तरफ मोमेंटम आप लोग कैप्चर कर सकते थे।
ऑटो बीज ETFs की अगर बात करें तो। तो अभी तक अगर बाई नहीं किए हैं तो लगातार हम लोग बाइंग इसमें करने के लिए बोल रहे थे। ऑटो बीज ETFs में एक अगर ट्रेंड लाइन, अगर स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करते हैं तो इस लेवल पे सपोर्ट लेता है, इस लेवल पे सपोर्ट लेता है और फिर इस लेवल पे भी सपोर्ट लेते हुए दिखता है। तो आज भी हम लोग को बढ़िया ग्रीन कैंडल देखने को मिलता है और बढ़िया सा ब्रेकआउट भी देखने को मिल रहा है। और पीछे के रेजिस्टेंस की अगर बात करें तो यहाँ पे हम लोग को नियर अबाउट रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा। तो अभी निफ्टी ऑटो में हम लोग को बाई करके नहीं चलना है, थोड़ा बहुत यहाँ पे रेजिस्टेंस मिलेगा। तो जैसा ही इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करेगा ऊपर की तरफ तो हम लोग अपने चैनल पे भी अपडेट करेंगे और अपने टेलीग्राम ग्रुप पे भी अपडेट करेंगे कि ऑटो बीज ETFs को अगर बाई करना है तो कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे रेजिस्टेंस है, थोड़ा बहुत हम लोग ब्रेकआउट का वेट करेंगे। जैसे ही इस पिवट लाइन को ऊपर की तरफ क्रॉस करते हुए हम लोग को दिखता है दोस्तों, तब हम लोग बाई करेंगे, क्योंकि पीछे बढ़िया रेजिस्टेंस है तो यहाँ से प्राइस नीचे भी फॉल कर सकता है। तो जैसे ही 20 के मूविंग एवरेज के करीब में आता है और इंगल्फिंग पैटर्न देखने को मिलेगा, एक छोटा सा रेड कैंडल और बड़ा सा ग्रीन कैंडल, तब हम लोग और भी क्वांटिटी एड ऑन करेंगे। निफ्टी ऑटो की अगर बात करें तो इसमें थोड़ा बहुत अभी वेट करके चलना चाहिए। तो होप आप लोग को कंसेप्ट समझ में आता होगा। टेक्निकल एनालिसिस बहुत ही ज़रूरी है। जैसे इस लेवल पे अगर बाई करते तो कितना अच्छा मोमेंटम ऊपर की तरफ कैप्चर कर लेते। तो होप आप लोग को वीडियो अच्छा लगता हो दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।